यहाँ पे डकैती की घटना को अंजाम दिया है और 9,38,000 रुपये बैंक से लूटने की बात प्रकाश में आई है।
Bhagalpur के नवगछिया में लूट की एक वारदात हुई। यहां हथियारबंद अपराधी bank of india में घुस आए और बैंक कर्मचारियों को बंधक बनाकर घटना को अंजाम दिया। बताया जा रहा है कि नवगछिया के NH 31 स्थित bank of india में हथियार से लैस अपराधियों ने बैंक कर्मियों और ग्राहकों को हथियार के बल पर बंधक बनाया और कैश काउंटर में रखे 9 लाख रुपए लूट कर फरार हो गए। अपराधियों ने चेहरे पर मास्क पहन रखे थे, तो वहीं घटना की सूचना मिलते ही नवगछिया के एसपी सुशांत कुमार सरोज, एसडीपीओ दिलीप कुमार, थाना अध्यक्ष समेत अन्य पुलिस पदाधिकारी मौके पर पहुंचकर छानबीन में जुट गए।
5 अपराधी लगभग 3:45 बजे बैंक में आकर के लूटपाट किया है। लगभग 9 लाख कुछ रुपये लूट के ले गया है। बाकी लोग देख रहे हैं अपराधी कौन है, बाकी लोग देख रहे हैं।
सर किस तरह की घटना हुई? मारपीट भी हुआ अंदर में, क्या हुआ घटना अंदर में?
मारपीट किया, लपड़ थप्पड़ किया है, लपड़ थप्पड़ करके वो लोग को कैप्चर कर लिया है और लूटपाट किया है।
हाँ।
9 लाख कुछ रुपये ले गया है, उसको देख रहे हैं,
तो सीसीटीवी में फुटेज सर ऐसा कुछ?
सब देख रहे हैं, सब
सर मास्क में था या कैसे, किस तरह से अपराधी था?
मास्क में थे, कुछ लोग मास्क था, कुछ का मास्क खुला हुआ भी था।
पहचान हो गया है।
अभी कहना मुश्किल है, हम लोग देख रहे हैं।
गार्ड भी तो सर यहाँ है।
नहीं, यहाँ गार्ड नहीं है, गार्ड वो चेक, यहाँ पर कई बैंक है। जो टीओपी बैंक का गार्ड था उसको वो कैप्चर कर लेता है, लपड़ थप्पड़ मारता है ना।
नहीं, बैंक का गार्ड सर अंदर में जी,
तो ये 5 लड़के थे, वो गार्ड सिंगल था, उसको ओवर पावर कर लेता है, घटना कर लेता है।
जी। सीसी फुटेज को छेड़छाड़ नहीं, फुटेज है।
फुटेज में है, फुटेज हम लोग देख रहे हैं ना, देख रहे हैं।
नवगछिया के एसपी सुशांत कुमार सरोज ने कहा कि 5 अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया है। पुलिस बैंक में लगे सीसीटीवी कैमरे का फुटेज खंगाल रही है। आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज को भी खंगाला जा रहा है ताकि अपराधियों की पहचान की जा सके।
सर बड़ी लूट डकैती की घटना हुई है एक बैंक में सर, दिन दहाड़े इस तरह की घटना, पुलिस पे सवाल उठ रही है सर।
लूट की घटना को अंजाम दिया गया सर।
3:50 पर 5 अपराधकर्मी हथियार के साथ bank of india में घुसे और उन्होंने जो गार्ड था उसको कब्जा करके यहाँ पे डकैती की घटना को अंजाम दिया है और 9,38,000 रुपये बैंक से लूटने की बात प्रकाश में आई है। इस संबंध में एक प्राथमिकी दर्ज की जा रही है और घटना में जो 5 अपराधकर्मी हैं, सीसीटीवी में जो फुटेज प्राप्त हुए हैं वो सभी मास्क लगाए हुए थे, लेकिन जो भी अपराधकर्मी हैं वो निश्चित रूप से पहचाने जाएंगे और उन पर कार्रवाई होगी। इस संबंध में Bhagalpur, बांका सभी जिला को और सीमावर्ती जिला को भी अलर्ट किया गया है। सभी जगह हमारी कार्रवाई चल रही है और हमें विश्वास है कि हम शीघ्र इस कांड का उद्भेदन कर लेंगे।
सर अंदर में ग्राहकों को भी बंधक बनाया गया था सर।
हाँ, जो भी ग्राहक उस समय बैंक में थे उन सबों को बंधक बनाया गया था। यह बात
मारपीट भी हुई थी सर? मारपीट की बात,
मारपीट गार्ड को कब्जा में करते समय उन्हें धक्का मुक्की किया गया है।
मैनेजर और कैशियर को
हथियार भी मिला है सर।
हथियार का इस्तेमाल किया गया है। हथियार बरामद होने की बात अभी
सर, मैनेजर और कैशियर के साथ मारपीट भी हुई है।
उन्हें कब्जे में लेकर के इस घटना को अंजाम दिया गया है और जो भी है प्राथमिकी इस संबंध में दर्ज की जा रही है।
कितने कितने इधर?
सरेआम बैंक में डकैती से इलाके में सनसनी फैल गई। पुलिस ने इलाके में नाकाबंदी कर दी। अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए वाहन चेकिंग और छापेमारी की जा रही है। फिलहाल किसी की गिरफ्तार होने की कोई सूचना नहीं मिली है। भागलपुर से अंजनी कुमार कश्यप, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।